अब मैं माननिय प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोधी जी से अपना बहुमूलिय उद्बोधन देने के लिए विनम्र अनुरोध करती हूँ भारत माता की भारत माता की असम के राजपाल गुलाप चन कटारिया जी मुख्यमंत्री डॉक्तर हिमंता बिश्वाश सर्मा जी मंत्री मंडल में मेरे सहयोगी सरबारन सोनवाल जी रामेश्वर तेली जी असम सरकार के मंत्री साउसाथ और विधाय ग्याण विभिन्न काउंसिल के प्रमूक और मेरे प्यारे भाईयों और बहनों आपना लोग होको लोके मुरे अंत्री घुबेशा ग्यापन करे लो आज मुझे एक बार फिर मा कामाख्या के आशिरवाद से असम के विकाद से जुड़े प्रोजेक्स आपको सौंपने का सौभाग्य मिला है थोड़ी देर पहले यहाँ ग्याजा हजार करोड रुपियों के प्रोजेक्स का सलान्यास और लोकारपन हुआ है यह सारे प्रोजेक्स असम और नौर्थ इसके साथ ही दक्षीन एशिया के दूसरे देशों के साथ इस शेत्र की कनेक्टिविटी को और मजबूत करेंगे यह प्रोजेक्स असम मेट टुरिजम सेक्टर में नए रोजगार पैदा करेंगे और स्पॉर्टिंग टैलेंट को भी नए आउसर देंगे यह मेडिकल एजुकेशन और हेल्थ केर सेक्टर में भी रूप में भी असम की भूमिका का विस्तार करेंगे मैं असम के नौर्थ इश्ट के अपने सभी परिवार जनों को इन परियोजनाओं के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूँ मैं कल शाम को यहां आया जिस प्रकार से गोहाटी के लोगवने रोड़ पर आकर के स्वागत संबान किया अबाल वुरुद्ध सभी हमें आशिरवाद दे रहे थे मैं आप सब करदय से आभार व्यक्तर करता हूँ मैंने टीवी पर देखा कि आप लोगों ने लाखों दीप जलाए आपका ये प्यार आपका ये अपना पन ये मेरी बहुत बड़ी अमानत है ये आपका असने आपके अशिरवाद मुझे निरंतर उर्जा देते रहते मैं जितना आप सब का अभार व्यक्तर करू उतना कम है भावी और बहनों बिते कुछ दिनों में मुझे देश के अनेक तिर्थों की यात्रा करने का उसर मिला है अयोध्या में भव्य आयोजन के बाद मैं अब यहाँ मा कामाख्या के द्वार पर आया हूँ आज मुझे यहाँ मा कामाख्या दिव्य लोग पर योजना का सिलान्यास करने का सौभाई के प्राप्त हुआ इस दिव्य लोग की जो कलपना की गई है मुझे इसके बारे में विस्तार से बताया गया है जब यह बन कर पूरा होगा तो यह देश और दुनिया भर से आने वाले मा के भक्तों को असीम आनंद से भर देगा मा कामाख्या दिव्य लोग परियोजना के पुरा होने के बाद हर साम और ज़्यादा स्रध्धालू यहां आकर दर्शन कर सकेंगे और मैं देख रहा हूं कि मा कामाख्या के दर्शन के संख्या जितनी ज़्यादा बढ़ेगी उतना ही पूरे नौर्थिस में यह टूरिजम का प्रवेश द्वार बन जाएगा जो भी यहां आएगा पूरे नौर्थिस के टूरिजम के और बढ़ेगा एक प्रकार से यह उसका प्रवेश द्वार बन जाने वाला है इतना बड़ा काम इस दिव्य लोग के साथ जुड़ा हुआ है महिम्मता जी और उनकी सरकार की इस सांदार प्रोजेक्ट के लिए सराना करता हूँ साथियों हमारे तीर्थ हमारे मंदीर हमारी आस्ता के स्थान ये सिर्फ दर्सन करने की ही स्थली है ऐसा नहीं है ये हजारों वर्षों की हमारी सब्व्यता की यात्रा की अमीट निशानिया है भारत ने हर संकट का सामना करते हुए कैसे खुद को अटल रखा ये उसकी साक्षी है हमने देखा है कि एक समय में जो सब्व्यताएं बहुत समुर्द हुआ करती थी आज उनके खंडहर ही बचे हैं दुर्भाग्य से आजादी के बाद जिनोंने लंबे समय तक देश में सरकारे चलाई वो भी आस्ता के इन पवित्र स्थानों का महत्व समझ नहीं पाए उन्होंने राजनीति इगलाब के लिए अपनी ही संस्क्रिती अपने ही अतीत पर शर्मिन्दा होने का एक ट्रेंड बना दिया था कोई भी देश अपने अतीत को ऐसे मिटा कर ऐसे भुला कर अपनी जड़ों को काट कर कभी विख्षित नहीं हो सकता मुझे संतोज है कि बीते दस वर्षों में अब भारत बें स्थीतियां बदल गई है भाजपा की डबल इंजिन सरकार ने विकांस और विरासत को अपनी नीती का हिस्सा बनाया है इसका परिणाम आज हम असम के अलग-अलग कौनों में भी देख रहे हैं असम में आस्ता अध्यात्मा और इतिहास से जुड़े सभी स्थानों को आदुनिल सुविधाओं से जोड़ा जा रहा है विरासत को संजोने के इस अभ्यान के साथ ही विकांस का अभ्यान भी उतनी ही तेजी से चल रहा है बीते दस वर्सों को देखो तो हमने देश में रिकॉर्ड संख्या में कॉलेज बनाए हैं यूनिवर्सिटीज बनाए हैं पहले बड़े संस्तान सिर्फ बड़े शहरों में ही होते थे हमने आई आई टी आई एम्स आई एम जैसे संस्तानों को उसका नेटवर्क पूरे देश में फैलाया है बिते दस वर्सों के दौरान देश में मेडिकल कॉलेज की संख्या करीब करीब दबल हो चुकी है असम में भी भाजपा सरकार से पहले छे मेडिकल कॉलेज थे आज बारा मेडिकल कॉलेज है असमाच नौर्थ इस्ट में कैंसर के इलाज का एक बहुत बड़ा केंद्र बन रहा है साथियों देश वासियों का जीवन आसान हो ये हमारी सरकार की प्रात्पिकता रही है हमने चार करोड़ से अधिक गरीब परिवारों के पक्के घर बनाए है हमने गर गर पानी गर गर बिजली पहुंचाने का अभियान भी चलाया है उजवला योजना ने आज असम की लाखों बहनों बेटियों को दुएं से मुक्ति दी है स्वच्छ भारत अभियान के तहट बने सोचाने उन्हें असम की लाखों बहनों बेटियों की गरीमा की रक्षा की है साथियों विकास और विरासत पर हमारे इस फोकस का सीधा राब देश के नौजवानों को हुआ है आज देश में परियतान और तिर्थ यात्रा को लेकर उत्सा बढ़ रहा है काशी कोरिडोर बनने के बाद वहां रिकॉर्ड संख्या में स्रद्धालू पहुत रहे है बीते एक वर्ष में साड़े आठ करोर लोग काशी गए पाच करोर से अधिक लोगों ने उज्जेन में महा काल महा लोग के दर्शन किये 19 लाग से अधिक लोगों ने केदार धाम की यात्रा की है अयोध्या धाम में प्रान प्रतिष्टा को अभी कुछी दिन हुए है 12 दिन में ही अयोध्या में 24 लाग से जादा लोग दर्शन कर चुके मा कामा ख्या दिव्य लोग बनने के बाद यहां भी हम ऐसा ही द्रश्य देखने वाले है साथियों जब तीर से यात्री आते हैं स्रद्धालू आते हैं तब गरीब से गरीब भी कमाता है रिक्से वाले हो, टैक्सी वाले हो, होटेल वाले हो, रेडी पट्री वाले हो, सभी की आमदनी बढ़ती है इसलिए इस वर्ष के बजेट में भी अमने परियतन पर बहुत बल दिया है केंद्र की भाजपा सरकार परियतन से जुड़े अईतिहासिक स्थानों के विकास के लिए नया अभियान शुरू करने जा रही है असम में नौर्थ इस्ट में तो इसके लिए भरपूर संभावनाए हैं इसलिए भाजपा सरकार नौर्थ इसके विकास पर विशेश जोर दे रही है साथियों बीते दस वर्षों से नौर्थ इस्ट में रिकॉर्ड संख्या में टुरिस्ट आये हैं आखिर ऐसे कैसे हुआ ये परियतन के केंद्रा नौर्थ इसके खुप्सुरत इलाके तो पहले भी यहां थे लेकिन तब इतने टुरिस्ट यहां नहीं आते थे हिंसा के बीच साधन संसाधरों के अबाव के बीच सुविधाओं की कमी के बीच आखिर कौन यहां आना पसंद करता आप भी जानते हैं कि दज साल पहले असम समेख पूरे नौर्थ इस्ट में क्या स्तिती थी पूरे नौर्थ इस्ट में रेल यात्रा और हवा यात्रा बहुत ही सिमित थी सडके संक्री भी थी और खराब भी थी एक राज्य से दूसरे राज्य में आना जाना तो छोड़िये एक जिले से दूसरे जिले में आने जाने में भी कई कई गंटे लग जाते थे इन सारी परिस्थित्यों को आज भाजपा की डबल इंजिन सरकार ने एंडिये सरकार ने बदला है साथियों पिछले दस वर्सों में हमारी सरकार ने हाँ विकास पर होने वाले खर्च को चार गुना बढ़ाया है 2014 के बाद रेलवेट ट्रेक की लंबाई 1900 किलोमिटर से जादा बढ़ाई गई 2014 से पहले की तुलना में रेल बज़ेट करीब करीब 400 प्रतिशत बढ़ाया गया है और तब तो प्रधान मंत्री आपके आसाम से चुन करके जाते थे उससे ज़्यादा काम यह आपका साथी कर रहा है 2014 तक यहाँ सिर्फ 10,000 किलोमिटर नेशनल हाईवे हुआ करते थे पिछले दस वर्षों में हमने 6,000 किलोमिटर के नए नेशनल हाईवे बनाए है आज दो और नई सरक परियोजनाओं का उद्गाटन हुआ है इससे अब इटान अगर तक कनेक्टिविटी और बहतर होगी आप सभी लोगों की मुश्किले और कम होगी साथियों आज पूरा देश कह रहा है कि मोदी की गारंटी याने गारंटी पूरा होने की गारंटी मैंने गरीबों को महिलाओं को युवाओं और किसान को मुल्द सुविधा देने की गारंटी दी है आज इन में से अधित्तर गारंटिया पूरी हो रही है हमने विक्सित भारत संकल भी आत्रा के दोरान भी देखा है जो भी सरकारी योजनाओं से बंचित थे उन तक पहुंचने के लिए मोदी की गारंटी वाली गाड़ी पहुंची है पूरे देश में करीब परीब बीस करोड लोग सीधे तोर पर विक्सित भारत संकल प्रियात्रा में शामिल हुए है बड़ी संख्या में असम के लोगों को भी इस यात्रा का लाब दिला है साथियों भाजपा की डबल इंजिन सरकार हर लाभारती तक पहुंचने के लिए प्रतिबद्ध है हमारा लक्ष हर नागरिक का जिवन आसान बनाने का है यही फोकस तीन दिन पहले जो बजेट आया है उसमें भी दिखता है बजेट में सरकार ने इंफरास्टर पर ग्यारा लाग करोड रुपिये खर्च करने का संकल पलिया है यह कितनी बड़ी रासी है इसका अनुमान एक और आकड़े से लगाया जा सकता है 2014 से पहले के दस वर्षों में याकड़ा याद रखना मेरे आसाम के भाई बैन 2014 के पहले दस वर्षों में कुल 12,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00 कि आप कल्पना कर सकते हैं कि देश में कितने बड़े पैमाने पर निर्मान कारिय होने जा रहा है और जब इतनी बड़ी राशी निर्मान कारियों में लगती है तो नए रोजगार बनते हैं उद्ध्योगों को नई गती मिलती है साथियों इस बजेट में एक और बहुत बड़ी योजना की गोशना हुई है बीते दस वर्षों में हमने हर गर तक बिजली पहुंचाने का ब्यान चलाया अब हम बिजली का बील आसाम के भाईयों बेनों और देशवाजी भी मैं बहुत महत्पण काम आपके सामने रख रहा हूँ अब बिजली का बील भी जीरो करने के लिए हम आगे बढ़ रहे हैं बजट में सरकार ने रूप टॉप सोलर की बहुत बड़ी योजना का एलान किया है इस योजना के तहट प्रारंब में एक करोड परिवारों को सोलर रूप टॉप लगाने के लिए सरकार मदद करेगी इससे उनका बिजली का बिल भी जीरो होगा और साथ ही सामान्य परिवार अपने घर पर बिजली पैदा करके बिजली बेच करके कमाई भी करेगा साथियों मैंने देश की दो करोड बेहनों को लखपती बनाने की गारंटी दी थी बीते वर्षों में जब मैंने हिसाब किताब लगाना शुरू किया तो मुझे प्रात्विक जो जानकारी मिली है अब तक हम एक करोड बेहने लगपती दीदी बन चुकी है हमारे देश में सेल्फ हेल्फ गुरूप में काम करने वाली एक करोड बेहने जब लगपती दीदी बनती है ने तो नीचे धरती कितनी बदल जाती है दोस्तों अब इस बजेक में हमने लगपती दीदी बनाने के लक्ष को और बढ़ा दिया है अब दो करोड के बजाए तीन करोड बेहनों को लगपती दीदी बनाये जाएगा इसका लाप असम की मेरी हजारों लाखों बेहनों को भी जरूर होने वाला है यहां स्वयम सहायता समू से जुड़ी सभी बहनों के लिए अवसर ही अवसर आने वाले हैं और इतनी बड़ी माताए बेहने यहाई है जरूर समें भी मेरी लगपती दीदी आई ही होगी हमारी सरकार इस बजेट में आंगनवाडी और आशा बेहनों को भी अब आईश्मान योजना के दाएरे में ले आई है इससे उन्हें भी अब पांच लाख उपिया तक के मुप्त इलाज की सुविधा मिल गई है जब बेहनों बेटियों का जीवन आसान बनाने वाली सरकार हो संवेदन सिल्टा से काम होता है भाई और बेहनों मोदी जो गारंटिद देता है ना उसे पूरा करने के लिए दिन राप एक करने का होसला भी रखता है इसलिए आज नौर्थ इसको मोदी की गारंटी पर भरोसा है आज असम्मे देखिए सालों साल से जो इलाके शांत थे वहाँ अब स्थाई शांती स्थाफिद हो रही है राज्यों के बीच सीमा विवाद हल हो रहे हैं बाजपात सरकार बंडे के बाद यहां दस से जादा बड़े शांती समझोते हुए है पिछले कुछ वर्षों में नौर्ट इस्ट में हजारों युवाओं ने हिंसा का रास्ता छोड़कर विकास का रास्ता चुना है मैंने कई वर्षों तक आसाम में मेरी पार्टी के संगठन का काम किया है मैं यहां हर इलाके में घुमा हुए इंसान और मुझे आद है उस सबय जाने आने में एक रुकावट यह होती थी कि रोड़ ब्लॉक के कारकम मंद के कारकम और गोहाटी तक के अंदर मम ब्लास की घटनाएं मैं अपने आखों से देखता था आज वो भुद्कार बनता चला गया है दोस्तों लोग शांती से जी रहे हैं असम के साथ हजार से जादा नव जवानों ने भी हतियार छोड़े हैं देश के विकास में कंदे से कंदा मिला कर चलने का संकल पलिया है कई जिलों में आस्पा हटाया गया है जोक्षेत्र हिंसाज प्रभावित रहे आज वो अपनी आकांग छाओं के अनुसार अपना विकास कर रहे हैं और सरकार उनकी पूरी मदद कर रही है साथियों छोटे लक्ष रखकर कोई भी देश कोई राज्य तेज विकास नहीं कर सकता पहले की सरकारें ना बड़े लक्ष तै करती थी और ना ही अपने लक्षों को प्राप्त करने के लिए उतनी मेहनत करती थी हमने पहले की सरकारों की सोच को भी बदल दिया है मैं 39 इसको उसी तरफ विक्सित होते देख रहा हूँ जैसा पुरिवी एशिया को दुनिया देखती है आज नौर्थ इस्थ होते हुए दक्षिड एशिया और पुरिवी एशिया की कनेक्टिविटी का विस्तार हो रहा है आज यहां साउथ एशिया सब रिजिनल एकानामिक कॉर्परेशन उसके कॉर्परेशन के तहर भी अनेक सडकों को अफ़डेड करने का काम शुरू हुआ है आप कलपरा कीजिए जब कनेक्टिविटी के ऐसे सभी प्रोजेक्ट पुरे होंगे तो हिस्सा व्यापार कारोबार का कितना बड़ा केंद्र बनेगा मैं जानता हूँ कि असम के नौर्थ इस्थ के हर युवा का भी यही सपना है कि वो भी पुर्वी एश्या जैसा विकास यहां देखे मैं आसम के नौर्थ इसके हर युवा को बताना चाहता हूँ मेरे युवा साथियो आपका सपना आपका सपना मोदी का संकल्प है और आपके सपने पुरे हो इसके लिए मोदी अपनी तरफ से कोई कसर बाकी नहीं छोड़ेगा और ये मोदी की गारंटी है भाई और बहनों ये जो भी काम आज हो रहे हैं इनका एक ही लक्ष है लक्ष है भारत और भारतियों का सुखी और सम्रुद्ध जीवन लक्ष है भारत को दुनिया की तीसरी बड़ी आर्थिक ताकत बनाने का लक्ष है ट्वेंटी फोर्टी सेवन तक भारत को भिक्षिद रात्र बनाने का इसमें असम की नौर्थिस की बहुत बड़ी भूमी का है एक बार फिर आप सभी को इन विकास परियोजना की बहुत बहुत बदाई और अब तो मा कामाख्या के आशिरवाद बहुत बढ़ने वाले है बहुत बढ़ने वाले है और इसलिए मैं भव्य दिव्य साम की तस्वीर साकार होती देख रहा हूं साथियो आपके सपने पूरे होंगे यह हम अपनी आँखों से देखेंगे मैं आपको भी स्वाद दिलाता हूं फिर एक बार आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद दोड़ा हाथ उपर करके मेरे साथ बोलिये भारत माता की बाद बाद धन्यवाद महोदे आपके उत्साह वर्धक आशिरवचनों के लिए हम आपको कोटी-कोटी प्रणाम करते हैं देवियों सजनों इसी के साथ हम इस भव्य समारों का समापन करते हैं धन्यवाद अर्विया प्रधन मंत्री गोड़ा किये आजी जनों हभा हम भुधन कोड़ी तेखेटे मंसोत याग कोड़ी से तेखेटे खांगोदी से केंट्रियो मंत्री मुख्यो मंत्री प्रमुख्ये हांखत बिधायक होकले